कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। यार आज का वीडियो My11circle का ब्लॉक प्रॉब्लम का बारे में होगा। जो क्या होता है My11circle में जो अब मैच ज्वाइन करने के लिए जाते हैं, इस तरीके का एक टॉपअप आ जाता है, नोटिफिकेशन क्या लिखा हुआ रहता है, आप My11circle का इस अकाउंट में किसी भी गेम में आप ज्वाइन नहीं कर सकते हो, मतलब आप किसी भी टीम में आप पैसा नहीं लगा सकते हो, किसी भी गेम आप प्ले नहीं कर सकते हो My11circle में, जो आपका My11circle application block हो जाता है और आपका अकाउंट में पैसा रहता है विनिंग में, वो रेफर अर्निंग होता है या आपका विनिंग बैलेंस होता है, उस पैसे को जब आप विड्रॉल करने के लिए जाते हो विड्रॉल नहीं होता है, blocked player ऐसा लिखा हुआ आ जाता है। जैसे मेरा My11circle का अकाउंट में देख लो, मैं विड्रॉल करने के लिए जा रहा हूँ, मेरा अकाउंट तो पैसा, ऐसे तो मैं बहुत बार विड्रॉल किया हूँ यार, मतलब My11circle से करीबन बीस हज़ार प्लस मैं विड्रॉल किया हूँ अकाउंट तक, लेकिन सिर्फ रेफर अर्निंग जो मैं My11circle को शेयर करके पंद्रह हज़ार प्लस अर्निंग किया हूँ और उसको मैं मेरा अकाउंट तक लिया हूँ। और जब भी मेरा अकाउंट तक लेता था तुरंत मैं विड्रॉल करता और तुरंत मेरा अकाउंट में ऐड हो जाता था। कुछ कुछ टाइम में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होता था, मतलब दो दिन लग जाता था अकाउंट में आने के लिए, लेकिन ज़्यादातर पाँच मिनट का अंदर अकाउंट में आ जाता था मेरा पैसा। लेकिन वो भी मैं मेरा जो रेफर अर्निंग है देख सकते हो विनिंग बैलेंस का अंदर सोलह सौ छेचालीस रुपया, सिक्सटीन हंड्रेड फोर्टी सिक्स रुपीज़। तो उस पैसे को जब मैं विड्रॉल करने के लिए जा रहा हूँ, blocked player लिखा हुआ आ रहा है क्योंकि मेरा अकाउंट ब्लॉक हो चुका है। आप लोग का भी सेम प्रॉब्लम हो रहा है तो क्या करेंगे? आपका रेफर अर्निंग भी आपका अकाउंट तक तो नहीं ले पा रहे हो और आपका अकाउंट में पैसा है तो आप किसी भी गेम में नहीं लगा पा रहे हो, किसी भी गेम में ज्वाइन नहीं हो रहा है, इस तरीके का नोटिफिकेशन आ रहा है, तो आप क्या करेंगे? मैं My11circle का ब्लॉक का इस प्रॉब्लम के लिए बहुत सारा वीडियो क्रिएट किया हूँ और मैं आप लोग को सिर्फ बता रहा हूँ, ऐसा नहीं, इस वीडियो को आप मैं जो बता रहा हूँ समझाना चाहता हूँ, जो जितना जल्दी आप लोग का समझ में आ जाएगा उतना आप लोग का फ़ायदा है, क्योंकि आप लोग का टाइम वेस्ट नहीं होगा। और ये वीडियो आप लोग को समझ में नहीं आता है तो दोबारा से देख लेना यार, क्योंकि मैं आप लोग का टाइम बचा रहा हूँ। यार आपका ब्लॉक हो चुका है My11circle, आप यार मोर ऑप्शन में चला जाइए, थ्री डॉट में क्लिक करके क्या प्रोफाइल में क्लिक करके अकाउंट डिटेल्स का ऑप्शन आ रहा है, अकाउंट डिटेल्स का अंदर जाने के बाद माई अकाउंट में चला जाओ और माई अकाउंट का अंदर यार आपका जितना भी मतलब डॉक्यूमेंट होगा आ जाएगा वहाँ पे। आपने क्या केवाईसी कर लिए हैं क्या नहीं किए हैं, कर लिए हैं तो भी वो भी पेंडिंग में पड़ा हुआ है, मतलब इनकम्प्लीट लिखा हुआ आ रहा है, येलो आ रहा है, क्या पेंडिंग लिखा हुआ आ रहा है, आपका कंप्लीट नहीं हुआ है केवाईसी, किसी भी डॉक्यूमेंट यार आपका कंप्लीट नहीं हुआ है, जो कंफर्म नहीं हुआ है, पहले कंफर्म हो गया था वो भी दोबारा से पेंडिंग में डाल दिया है कोई भी डॉक्यूमेंट, तो यार आप खुद से यार वेरीफाई कर लीजिए किसी भी डॉक्यूमेंट हो, क्या मोबाइल नंबर हो, क्या जीमेल आईडी हो, जिस चीज़ के लिए प्रॉब्लम हो रहा है, पेंडिंग में आ रहा है, वहाँ पे दिख जाएगा आप लोग को। आप जब देखेंगे, आप जो अकाउंट डिटेल्स का अंदर माई अकाउंट में चला जाएंगे, आपका My11circle अकाउंट में आपको देख के खुद समझ में आ जाएगा कि ये पेंडिंग में पड़ा हुआ है, क्या इनकम्प्लीट दिखा रहा है। आप उसको डॉक्यूमेंट दे के क्या प्रूफ दे के आप यार कंप्लीट करा लीजिए। ऐसे इनकम्प्लीट आ रहा है, पेंडिंग में पड़ा हुआ है, तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा कुछ ही दिनों का अंदर। आप कस्टमर केयर को मेल करके ऐसे सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। लेकिन वो भी जो मेन बात आता है, आपका जो केवाईसी मतलब आप कंप्लीट है वो भी, लेकिन आपका ब्लॉक हुआ है आपका कुछ गलती के लिए। जैसा मेरा कुछ गलती है क्या नहीं मुझे आज तक तो भी पता नहीं है खुद को, मुझे इतना पता है मैं ज़्यादातर My11circle में रेफर करके अर्निंग किया हूँ, जो पंद्रह हज़ार प्लस अर्निंग किया हूँ रेफर करके My11circle में, और कुछ मतलब दो चार हज़ार अर्निंग किया टीम ज्वाइन करके, ज़्यादा नहीं यार, ज़्यादा मैं My11circle एप्लीकेशन में मतलब ऐसे टीम ज्वाइन नहीं करता था, सिर्फ रेफर अर्निंग से इनकम होता था और मैं मेरा अकाउंट तो ले लेता था। शायद इसलिए ब्लॉक हो गया है मेरा My11circle अकाउंट। और आपका भी यार केवाईसी कंप्लीट है, वहाँ पे माई अकाउंट का अंदर पूरा सक्सेसफुल है, कंप्लीट है, तो भी आपका ब्लॉक हो चुका है, तो यार कुछ गलती के लिए ब्लॉक हुआ होगा, कुछ गलती नहीं होगा तो भी आप My11circle में रेफर करके अर्निंग करते थे, क्या कुछ भी करके अर्निंग करते थे, आप गेम प्ले ज़्यादा नहीं करते थे, मतलब ज़्यादा तो टीम में आप ज्वाइन नहीं होते थे। My11circle से कोई दिमाग लगा के थर्ड पार्टी से आप इनकम कर रहे हो, कुछ भी यार दूसरा तरीके से My11circle एप्लीकेशन यूज कर रहे हो, इसलिए ब्लॉक हुआ है। या आपका डिवाइस में My11circle का एप्लीकेशन का अंदर आप फास्ट कोई भी लॉगिन कर रहे हो, उसको लॉकआउट करके दोबारा से और किसी आईडी लॉगिन कर रहे हो, आपका दो तीन आईडी एक डिवाइस से आप चलाते हो, मतलब एक को लॉकआउट कर देते हो, दोबारा से दूसरा आईडी लॉगिन करते हो, तो ऐसा भी करते हो तो आपका लाइफ टाइम वो भी, भी आप सही नहीं करा सकते हो। लॉकआउट हो गया है तो कभी भी सही नहीं होगा। मैं पंद्रह हज़ार प्लस मेरा अकाउंट तो ले लिया था, लेकिन बाद में मेरा विनिंग बैलेंस में सोलह सौ छेचालीस रुपया मतलब सिक्सटीन हंड्रेड फोर्टी सिक्स रुपीज़ पड़ा हुआ था। मैं विड्रॉल करने के लिए गया तो ब्लॉक हो चुका था। वो भी यार आज का बारे में बताऊं, दो हज़ार से ज़्यादा मेरा विनिंग बैलेंस हो चुका है, क्योंकि मेरा डिस्क्रिप्शन में My11circle का लिंक रहता था, बहुत सारे लोग ज्वाइन होते थे, जो रेफर अर्निंग मुझे मिलता था, वो भी प्लस दो हज़ार से ज़्यादा हो गया है। लेकिन मैं उस पैसे को कभी भी मेरा अकाउंट तक नहीं ले पाऊंगा क्योंकि ब्लॉक हो चुका है। इसलिए देख लो My11circle से मुझे अर्निंग करना है और मैं मेरा दूसरा अकाउंट ओपन कर लिया हूँ My11circle का, उस अकाउंट को छोड़ दिया हूँ क्योंकि वो वाला अकाउंट लाइफ टाइम मैं सही नहीं करा सकता हूँ, ब्लॉक जो हो चुका है, क्योंकि मेरा डॉक्यूमेंट सही है, वेरीफाइड है और किसी चीज़ के लिए मेरा ब्लॉक हो चुका है। मैं बहुत बार मेल कर चुका हूँ। My11circle का तीन ईमेल आईडी है, जो My11circle का एक रोमी का है वहाँ पे ईमेल आईडी है, और My11circle का टोटल तीन ईमेल आईडी है। तीन ईमेल आईडी में मैं कंप्लेन कर चुका हूँ और यार जो रिप्लाई आया है मेरा कुछ गलती के लिए मेरा My11circle account block कर दिया गया है और कभी सही नहीं होगा। ऐसे My11circle में जो काम करते हैं, एक आदमी से मेरा ऐसे थोड़ा बहुत बात होता रहता है, तो जितना भी मुझे जानकारी मिला, आपका किसी भी डॉक्यूमेंट या ईमेल आईडी मतलब ऐसे पेंडिंग में पड़ा हुआ है, आपका ब्लॉक हो चुका है तो सही होगा। लेकिन मेरा अकाउंट चेक किया, मैं मेरा अकाउंट आईडी दिया, चेक करने के बाद बताया आपका अकाउंट पूरा तरह से ब्लॉक हो चुका है, आपका अकाउंट लाइफ टाइम सही नहीं होगा। किसी डॉक्यूमेंट के लिए होता तो मैं सही कर देता, और सही नहीं कर पाता तो भी आपका पैसा विड्रॉल कर देता आपका अकाउंट तो। लेकिन आपका इस तरह से ब्लॉक हो चुका है, आपका पैसा भी विड्रॉल नहीं होगा कभी भी आपका अकाउंट तक, जितना पैसा अटक गया है वो अटक गया है। इसलिए आप लोग को बोल रहा हूँ, आप यार बहुत सारा यूट्यूब में वीडियो मिल जाता है आपका अकाउंट सही होगा, ब्लॉक हो गया है तो, लेकिन मैं बता रहा हूँ आपका अकाउंट सही नहीं होगा। आपका कोई भी दोस्त My11circle में काम करता है तो भी सही नहीं कर सकता है। मैं जो बता रहा हूँ आप लोग को समझ में आ गया होगा। आपका My11circle में किसी भी मतलब डॉक्यूमेंट के लिए ब्लॉक हुआ है तो आप सही करा सकते हो डॉक्यूमेंट दे के, लेकिन डॉक्यूमेंट सही है, कोई दूसरा चीज़ के लिए ब्लॉक हुआ है, किसी गलती के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, तो आपका कभी भी वो वाला आईडी सही नहीं होगा। इसलिए देखो मैं मेरा दूसरा आईडी लॉगिन कर लिया हूँ और यहाँ पे रेफर कर लिया हूँ, जो 107 रुपीज़ अर्निंग किया हूँ, कुछ पैसे मैं लगा दिया हूँ, खेल लिया हूँ, वो भी मेरा अकाउंट में 82 रुपीज़ है और जो 72 रुपीज़ मैं मेरा अकाउंट तक ले सकता हूँ, रेफर अर्निंग है, और 10 रुपीज़ मुझे मिला है गेम प्ले करने के लिए। टोटल वो भी 82 रुपीज़ है मेरा न्यू आईडी में। तो जैसे मेरा रेफर अर्निंग स्टार्ट हो चुका है नया आईडी में, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा My11circle का, तो लिंक में क्लिक करके डाउनलोड करके इसी तरीके से रजिस्टर करके यार रेफर अर्निंग कर सकते हैं और यूज करके भी अर्निंग कर सकते हैं। तो नया आईडी ओपन कर लो, क्योंकि पुराना आईडी आपका किसी गलती के लिए या किसी और चीज़ के लिए ब्लॉक हुआ है, आपका डॉक्यूमेंट सही है तो आपका कभी भी सही नहीं होगा, कभी भी ब्लॉक से अनलॉक नहीं कर सकते हो, वो ब्लॉक ही रहेगा। और अनलॉक होता, कुछ भी ट्रिक लगा के अनलॉक होता तो मेरा 2000 से ज़्यादा है वो भी, भी विनिंग बैलेंस में। मैं वो वाला आईडी पुराना आईडी में लॉगिन नहीं करूँगा, क्योंकि सेम डिवाइस में मेरा दूसरा आईडी मैं लॉगिन किया हूँ। आप दूसरा आईडी लॉगिन कर रहे हो My11circle का, किसी दूसरा डिवाइस में लॉगिन करोगे तो बेटर होगा, या सेम डिवाइस में भी लॉगिन कर सकते हो, लेकिन थोड़ा रिस्क हो जाता है, वो आईडी भी मतलब ब्लॉक हो जाएगा शायद। लेकिन कोई बात नहीं यार, आप कोशिश कर सकते हो, ऐसे बैठा रहने से ज़्यादा अच्छा है आप नया आईडी आप लॉगिन कर लो। जैसे मैं सेम डिवाइस में नया आईडी क्रिएट कर लिया हूँ, रेफर अर्निंग वो भी, भी चालू है, जो 107 रुपीज़ में एक रेफर किया था, जो 107 रुपीज़ मिला है। आप एक रेफर में 576 रुपीज़ तक अर्निंग कर सकते हो। फास्ट आप किसी को रेफर कर रहे हो, वो आपका लिंक से इंस्टॉल करके फर्स्ट टाइम गेम प्ले कर देता है पैसा देके, तो आपको तुरंत 51 रुपीज़ मिल जाएगा। वो धीरे धीरे गेम प्ले करता जाएगा और आपको पैसा मिलता रहेगा। टोटल एक आदमी का पास से आप 576 रुपीज़ अर्निंग कर सकते हो और उस पैसे को आप डायरेक्ट अपना बैंक अकाउंट तक ले सकते हो। मुझे लग रहा है इस वीडियो से आप लोग को जानकारी मिल चुका है, और जिन लोग को समझ में नहीं आया दोबारा से वीडियो देख लो, और जिन लोग ये वाला वीडियो देखना नहीं चाहते हैं उन लोग का यार टाइम वेस्ट हो जाएगा, क्योंकि और भी बहुत सारा वीडियो देखेंगे कैसे My11circle ठीक करेंगे। उन लोग का डॉक्यूमेंट तो सही है, लेकिन ब्लॉक से कैसे अनलॉक करें।
उन लोग मतलब देखते जाएंगे वीडियो और उनका टाइम वेस्ट होता जाएगा। उन लोग मेल करेंगे, रिपोर्ट करेंगे, लेकिन सही नहीं होगा। उसको छोड़ो यार, आपका My11circle अकाउंट में 2000, 4000 या 40, 50 हज़ार, 1 लाख भी है तो वो चला जाएगा। उसको आप वापस अपना अकाउंट तो नहीं ले सकते हो। आपका अकाउंट में 50,000 है, ब्लॉक हो चुका है, आपका डॉक्यूमेंट सही है लेकिन तो भी ब्लॉक हो चुका है, तो अब आप उस पैसे को अपना अकाउंट तक तो नहीं ले सकते हो। जितना भी कोशिश करोगे आपका टाइम वेस्ट होगा। हाँ यार, ऐसे तो लगाव रहता है, अकाउंट में 50,000 है, ब्लॉक हो चुका है, तो किसी भी तरह ब्लॉक मतलब होने दो, पैसा आ जाता है अकाउंट में तो अच्छा होता है यार। लेकिन नहीं आएगा तो क्या करेंगे यार, नहीं आएगा छोड़ो उसको और एक नया अकाउंट क्रिएट करो और अर्निंग स्टार्ट करो। मेरे डिस्क्रिप्शन में कुछ अर्निंग एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। और भी आप लोग कुछ जानकारी चाहते हो कमेंट में इंस्टा में पूछ सकते हो। और ये वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा भी यूजफुल है तो यार वीडियो को लाइक कर लेना। डिस्क्रिप्शन में इंस्टा का फेसबुक का लिंक है, जरूर फॉलो कर लेना। जिन लोग नया आए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। आगे किसी यूजफुल वीडियो के साथ दोबारा से मिलेंगे।